आज हम class-12th physics के यूनिट फोर्थ के एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब हम सबसे पहले क्वेश्चन को जान लेते हैं कि क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, किसी प्रत्यावर्ती स्रोत के सिरों पर शुद्ध प्रेरकत्व या फिर इसे हम प्रेरण कुंडली बोल सकते हैं, जोड़कर प्रत्यावर्ती वोल्टेज आरोपित किया जाता है, तो निम्न की गणना करो। अर्थात यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा का मान निकालना है और प्रेरण प्रतिघात के लिए सूत्र स्थापित करना है और धारा व वोल्टेज के मध्य कलांतर उत्पन्न करना है। तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको ठीक से समझ में आए। तो चलिए अब हम सबसे पहले इस प्रकार का डायग्राम बनाते हैं। इसमें ये है प्रेरण कुंडली और इसमें एसी स्रोत जोड़ा गया है, तब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होने लगेगी इस डायग्राम में, क्योंकि इसमें एसी स्रोत जोड़ा गया है। तो चलिए अब हम थ्योरी लिखते हैं। माना किसी प्रत्यावर्ती स्रोत के सिरों पर एक प्रेरकत्व एल जोड़ा गया है, तब किसी क्षण टी पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज V बराबर V zero sine omega T होगा। इसे हम समीकरण नंबर एक दे देंगे। यदि क्षण टी पर परिपथ में प्रवाहित प्रत्यावर्ती धारा आई हो, तब हम जानते हैं V बराबर L into D I upon D T यह होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा V अपॉन एल बराबर D I upon D T. अब चूंकि यहाँ पर आगे आ जाएगा डी आई बराबर V upon L into D T. अब चूंकि हमें यहाँ पर ऊपर V का मान प्राप्त हो चुका है, V बराबर V zero sine omega T, तब यहाँ पर हो जाएगा डी आई बराबर V zero sine omega T upon L into D T. दोनों पक्षों का समाकलन कर देंगे, तब यहाँ पर हो जाएगा समाकलन डी आई बराबर समाकलन V zero sine omega T upon L into D T. तब यहाँ पर हो जाएगा डी आई का समाकलन आई और बराबर यहाँ पर वी जीरो बटे एल बाहर आ जाएगा समाकलन के, और यहाँ पर sine omega T into D T का समाकलन हो जाएगा। अब चूंकि हमने मैथ में एक फार्मूला पढ़ा है, सॉरी यहाँ पर समाकलन नहीं लगा है, समाकलन sine x into D x बराबर हो जाएगा minus cos A x upon A. यह एक सूत्र होता है कि sine x into D x का समाकलन minus cos A x upon A होगा। यहाँ पर हो जाएगा आई बराबर V zero upon L into minus cos omega T upon omega. तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आगे हो जाएगा आई बराबर V zero upon omega L कोष्टक में माइनस ओमेगा टी। अब चूंकि कॉस थीटा बराबर होता साइन नब्बे माइनस थीटा, यह एक सूत्र होता है मैथ में, तब यहाँ पर आगे हो जाएगा आई बराबर V zero upon omega L minus sine pi by two अर्थात नब्बे माइनस थीटा, यहाँ पर थीटा है omega T, pi by two minus omega T.
और जब हम इस साइन को प्लस में लाएंगे तो यह आगे आ जाएगा और यह पीछे चला जाएगा। तब यहाँ पर हो जाएगा आई बराबर V zero upon omega L into sine omega T minus pi by two और यहाँ पर हो जाएगा आई बराबर I zero sine omega T minus pi by two. इसे हम इक्वेशन नंबर दो दे देंगे और यहाँ पर इसकी जगह आई जीरो हमने लिख दिया है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हमने आई जीरो क्यों लिखा है। जहाँ अर्थात यहाँ पर V zero upon omega L बराबर आई जीरो हमने लिखा है, तब यहाँ पर हो जाएगा V zero upon I zero बराबर ओमेगा एल। तब यहाँ पर एक्स एल बराबर V zero upon I zero हो जाएगा और फिर यहाँ पर हो जाएगा एक्स एल बराबर ओमेगा एल। और चूंकि हम जानते हैं कि ओमेगा बराबर टू पाई न्यू होता है, तब हम इसको एक्स एल बराबर टू पाई ओमेगा एल लिख सकते हैं, जहाँ पर एक्स एल है प्रेरण प्रतिघात। और चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अतः समीकरण एक व समीकरण दो से स्पष्ट है कि शुद्ध प्रेरकत्व युक्त प्रत्यावर्ती परिपथ में प्रत्यावर्ती धारा वोल्टेज से पाई बाई टू रेडियन पश्चगामी होता है। और अब हम समीकरण एक व दो की तुलना करते हैं कि इसमें धारा वोल्टेज से कैसे पश्चगामी है और कितने कोण के लिए पश्चगामी है। तो यहाँ पर जब हम इक्वेशन फर्स्ट एवं सेकंड को देखते हैं तो इक्वेशन फर्स्ट था V बराबर V zero sine omega T, यह इक्वेशन फर्स्ट था और यह इक्वेशन दूसरा है। तो हम इक्वेशन एक और दो की तुलना कर देते हैं। तो यहाँ पर जो धारा अर्थात आई वोल्टेज अर्थात V से पाई बाई टू रेडियन पश्चगामी है, अर्थात यहाँ पर कोण है ओमेगा टी और यहाँ पर कोण है omega T minus pi by two, अर्थात यहाँ पर धारा वोल्टेज से minus pi by two radian पश्चगामी है, अर्थात यहाँ पर माइनस है इसलिए धारा पश्चगामी होती, और यदि यहाँ पर प्लस होता तो धारा वोल्टेज से अग्रगामी होती। इसका फेजर आरेख निम्न प्रकार का होगा। तो इसमें ए है इस तरफ वोल्टेज भी और इसमें ए है इस तरफ धारा आई। तो यदि धारा वोल्टेज से पाई बाई टू रेडियन पश्चगामी होती है तो यह जो चिन्ह है यह वोल्टेज की तरफ जाता है इस तरफ। Thank you.